C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है।
पाठ छः Bhagvan Ke Dakiye. पृष्ठ इकतीस।
पक्षी और बादल ये Bhagvan के Dakiya हैं, जो एक महादेश से दूसरे महादेश को जाते हैं। हम तो समझ नहीं पाते हैं, मगर उनकी लाई चिट्ठियाँ पेड़, पौधे, पानी और पहाड़ बांचते हैं।
हम तो केवल यह आंकते हैं कि एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है और वह सौरभ हवा में तैरते हुए पक्षियों की पांखों पर तिरता है और एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है।
रामधारी सिंह दिनकर।
पृष्ठ बत्तीस। प्रश्न अभ्यास।
कविता से।
एक, कवि ने पक्षी और बादल को भगवान के Dakiye क्यों बताया है? स्पष्ट कीजिए।
दो, पक्षी और बादल द्वारा लाई गई चिट्ठियों को कौन-कौन पढ़ पाते हैं? सोचकर लिखिए।
तीन, किन पंक्तियों का भाव है? क, पक्षी और बादल प्रेम, सद्भाव और एकता का संदेश एक देश से दूसरे देश को भेजते हैं। ख, प्रकृति देश-देश में भेदभाव नहीं करती, एक देश से उठा बादल दूसरे देश में बरस जाता है।
चार, पक्षी और बादल की चिट्ठियों में पेड़ पौधे, पानी और पहाड़ क्या पढ़ पाते हैं?
पाँच, एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है। कथन का भाव स्पष्ट कीजिए।
पाठ से आगे।
एक, पक्षी और बादल की चिट्ठियों के आदान-प्रदान को आप किस दृष्टि से देख सकते हैं?
दो, आज विश्व में कहीं भी संवाद भेजने और पाने का एक बड़ा साधन इंटरनेट है। पक्षी और बादल की चिट्ठियों की तुलना इंटरनेट से करते हुए दस पंक्तियाँ लिखिए।
तीन, हमारे जीवन में Dakiya की भूमिका क्या है? इस विषय पर दस वाक्य लिखिए।
अनुमान और कल्पना।
Dakiya, इंटरनेट के वर्ल्ड वाइड वेब WWW तथा पक्षी और बादल, इन तीनों संवाद वाहकों के विषय में अपनी कल्पना से एक लेख तैयार कीजिए। लेख लिखने के लिए आप चिट्ठियों की Anoothi Duniya पाठ का सहयोग ले सकते हैं। पृष्ठ तैंतीस।
शब्दार्थ, बांचना,
पढ़ना, सस्वर पढ़ना, अनुमान करना, पंख पर, सुगंध सुबास।
आंकना, पांख, सौरभ।
अभी आप सुन रहे थे पाठ छह Bhagvan Ke Dakiye. प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.